स्कोडा अपकमिंग कॉंपक्ट एस्यूवी या फिर स्कोडा अपकमिंग सब फोर मीटर एस्यूवी इस गाड़ी को अभी तक इंडियन रोड्स पे मल्टिबल टाइम टेस्ट करती हुए देखा गया है फुल के अंफ लोगड़ाप के अंदर और फिलाल इंडिया में इस गाड़ी का जो वेटिंग है वो बहुत सारा लोग कर रहे है और गाइस अब फाइनली इस गाड़ी का जो ओफिसियल नेम है वो एनाउंस हो चुका है इस गाड़ी का जो नाम होगा वो होगा कैलाख जिसका स्पेलिंग आप लोग अपने स्क्रीन के उपर फिलाल देख रहे हैं यह जो नाम है यह कैलास परबत का जो नाम है उससे इंस्पारड है इस गाड़ी को भी इंडिया में aumento का जो 2.2 प्रोग्राम है उसी के अंदर लॉंच किया जाएगा और इस गाड़ी में भी आपको MQB A0 IN प्लाटफर्म देखने को मिलेगा जिस सेम प्लाटफर्म के उपर Škoda Slavia और Škoda Kusak बगरा वेश्ट है Škoda के इस upcoming compact SUV के साथ में आपको एक 1 liter का TSI petrol engine देखने को मिलेगा जिसके साथ में आपको 114 HP का max power और 178 Nm का max torque देखने को मिल जाएगा 6-speed manual और torque converter automatic transmission के साथ में इस गाड़ी का इंडिया में launch date या फिर time की और अगर देखा जाए तो अभी तक तो company के तरब से कुछ भी clear date बगरा या फिर hint बगरा समने नहीं आया है लेकिन हम लोग ये expert कर रहे है कि इस गाड़ी का इंडिया में जो launch होगा वो 2025 का first 6 महिने के अंदर हो सकता है उसी का ही high chances है बाकी in future दिखा जाएगा कि क्या होता है और इस गाड़ी का इंडिया में जो prices रहेगा वो लगभग 8 तो 9 लाक्स की एक्सोरों प्राइसेंज से start हो सकता है अज की इस वीडियो में तो बस इतना ही जल्द ही मिलते हैं किसी next वीडियो में वीडियो चला गए तो जरू से वीडियो को एक लाइक कर देना और कमेंट्स करके बताना आपके ये वीडियो का ऐसा लगा और वीडियो को शेर करना बिलकुल ना भूलना अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं